हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। तो यार सीयूईटी के एडमिशन जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। अब बस समस्या ये है कि हमें कौन सा कॉलेज लेना है। तो ये जो खबर है ये बिल्कुल गर्ल्स कॉलेज की है, मतलब महिलाओं के लिए, गर्ल्स के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। डीयू से एफिलिएटेड एक बहुत अच्छा कॉलेज है जिसको बोलते हैं Bharati College, है ना। गर्ल्स कॉलेज है टोटली, और यहाँ गर्ल्स एडमिशन ही होंगे और उनके लिए पीजी और यूजी दोनों के लिए बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल है। तो भाई क्या ये जितनी भी गर्ल्स हैं ये चाह रही है Bharati College में एडमिशन लेना, तो क्या ये कॉलेज अच्छा है उनके लिए या नहीं है, ये सारी जानकारी कब पता चलेगी? जब हमें पूरे कॉलेज के बारे में जानकारी होगी। तो डीयू से एफिलिएटेड कॉलेज है, अच्छा कॉलेज है, दिल्ली में एस्टैब्लिश्ड है और अच्छा खासा कैंपस के साथ साथ सारी सुविधाएं हैं। तो वो क्या क्या है, अब उसके बाद आपके पैरामीटर्स पे ये खरा उतरता है कॉलेज आपके एडमिशन के लिए कि नहीं उतरता, ये आपको पता होना चाहिए। तो भैया स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे इस चैनल सेगमेंट में, जिसमें हम बात करते हैं किसकी, कॉलेजेस के रिव्यूज, चाहे वो यूनिवर्सिटी के हो कॉलेज के हो, लेकिन आपकी जरूरत के हिसाब से यहाँ पे सारे रिव्यूज हर कॉलेज और यूनिवर्सिटी के किए जा रहे हैं। तो इसी श्रृंखला में हम बात करने वाले हैं Bharati College, जो गर्ल्स कॉलेज है, दिल्ली से ही एफिलिएटेड कॉलेज है, और इसमें एडमिशन के लिए क्या-क्या सुविधाएं हैं, उसके बाद आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं या नहीं, ये आपको ही तय करना है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, मैं भी शेयर कर दीजिए इस वीडियो को ताकि उनका भी भला हो जाए, और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी की हर जानकारी आपको यही इसी चैनल पर सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए Bharati College जो गर्ल्स कॉलेज है इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली चीज तो ये है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड कॉलेज है, ये सभी को पता है, और भैया ये न्यू दिल्ली में लोकेटेड है, जनकपुरी। वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया, ठीक है। यहां पर अगर बात करी जाए तो यूजी और पीजी दोनों कोर्सेज जो हैं वो कराए जाते हैं, यूजी के और पीजी के, ठीक है। सो आप जिस कॉलेज में, मतलब जिस कोर्स के लिए अवेलेबिलिटी चाह रहे हैं, यूजी कोर्सेज के लिए अगर आप एडमिशन चाह रहे हैं तो यूजी के एडमिशंस होने ही वाले हैं, क्योंकि लिस्ट वगैरह सारी डीयू की आने वाली है और बस एडमिशन करना है। फर्स्ट लिस्ट तो अभी आने ही वाली है, पीजी के अभी स्टार्ट हुए नहीं है तो वो हो जाएंगे, तो जिन्होंने नहीं किया है वो प्रक्रिया करना है। लेकिन ये दोनों जो एडमिशन है वो सीयूईटी के बेसिस पर ही हो रहे हैं, याद रखिएगा। पहले डीयूईटी के बेसिस पर होते थे, डीयू का एक अलग एंट्रेंस टेस्ट होता था, अभी डीयू यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड सारे कॉलेजेस डीयू यूनिवर्सिटी तक सीयूईटी के बेसिस पर एडमिशन प्रोवाइड करा रही है, है ना। तो भैया ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। हाईलाइट देख लेते हैं यहाँ पर क्या कैसी सुविधाएं हैं Bharati College में। 1971 में ये भैया एस्टैब्लिश्ड करा गया था कॉलेज, और भाई यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से एफिलिएटेड है, नेक के द्वारा एक्रेडिट है। और व्यवस्थाएं अगर देखें यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर में classroom, seminar hall, library facility, cricket ground, है ना, वॉलीबॉल कोर्ट है, कंप्यूटर लैब्स है, जिम, जिम वगैरह है, जिम्नास्टियम, ठीक है। कैंपस एरिया बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन 8.6 एकड़ भी कम नहीं कहलाता है ना। सो साढ़े आठ एकड़ पे फैली हुई भव्य इमारत है जिसमें 2000 से ज्यादा बच्चे जो है वो पढ़ते हैं और 130 से ज्यादा यहाँ पर फैकल्टी है। तो भैया स्टूडेंट फैकल्टी रेशियो भी अच्छा है यहाँ पे।
ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर प्रॉपर एड्रेस की बात करी जाए तो दादा सतराम ममतानी मार्ग है जनकपुरी में, वहां ये स्टैब्लिश्ड है न्यू दिल्ली में। और भाई साहब स्कॉलरशिप्स यहाँ पर बहुत अलग-अलग प्रकार की बच्चियों के लिए, क्योंकि वुमेन एम्पावरमेंट चल रहा है, महिलाओं की शिक्षा को बढ़ाना है, तो भाई ऐसी कंडीशन में क्या हो सकता है, बहुत सारी बच्चियां जो है वो पढ़ाई नहीं कर पाती। क्यों नहीं कर पाती? कि उनके बैकग्राउंड अच्छा नहीं है घर का, उसमें भाई उनको इनकम इनकम की परेशानी होती है, घर में बहुत अच्छी व्यवस्थाएं, फाइनेंशियली वीक है। तो यहाँ आपको बता दें कि भैया आपको इकोनॉमिक वीकर जो बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए स्कॉलरशिप प्रोवाइड करी जाती है, समझ पा रहे, जिसमें एक प्रमुख है गंभीर मेमोरियल स्कॉलरशिप अवार्ड है ये। इसमें हजार रुपए बच्चियों को दिए जाते हैं जिनके हिंदी ऑनर्स में क्या हो भाई, बीए प्रोग्राम थर्ड ईयर में हाईएस्ट स्कोर जिन्होंने किया। इसके अलावा यहां पर श्रीमती लाजवंती गुप्ता स्कॉलरशिप अवार्ड भी दिया जाता है बच्चों को जिनके बीए फर्स्ट ईयर में अच्छे खासे मार्क्स हो, हाईएस्ट स्कोर वाले। इसके अलावा राणा दुबे मेमोरियल प्राइज भी है जो कि ऑलराउंडर को दिया जाता है। ऑलराउंडर समझ रहे हैं, स्पोर्ट्स में होते हैं ऑलराउंडर, यानी तो भैया स्पोर्ट्स में पहले साल में जो ऑलराउंडर है अच्छा, उसको ये प्राइज दिया जाता है। कोर्सेज और फी की बात करें हम यहाँ पे, तो भैया अगर आप यूजी कोर्सेज ये करना चाह रहे हैं, यूजी में बीए आप करना चाह रहे हैं, बीए ऑनर्स के जो प्रोग्राम्स हैं उसकी फी जो है दस हजार चार सौ पैंसठ रुपए एक साल की फीस है। याद रखिएगा ये फीस स्ट्रक्चर ऊपर नीचे होता रहता है, चेंज होते रहते हैं, वेरी करते रहते हैं कोर्सेज के साथ। तो प्लीज इसको एक बार अपने आप से क्रॉस चेक कर लीजिएगा, नहीं तो बोले सर कुछ भी आपने फीस बता दी, लगभग यही फीस है, लेकिन फिर भी क्रॉस चेक जरूर करना है, ठीक है। पहले साल की फीस है और एलिजिबिलिटी क्या होगी भाई, आप क्या एलिजिबिलिटी होगी अगर आप ग्रेजुएशन करना चाह रहे हैं तो ट्वेल्थ पास मिनिमम एग्रीगेशन आपके होने चाहिए 55% के अराउंड, और साथ ही साथ सीयूईटी में आपका स्कोर अच्छा होना मांगता है। इसके अलावा सिंपल बीए प्रोग्राम अगर आप करना चाह रहे हैं तो सेम फीस नहीं है, थोड़ी सी ज्यादा है, तेरह हजार पैंसठ रुपए है एक साल की फीस, और जो वेरी कर सकती है, एक बार चेक कर लीजिएगा। ट्वेल्थ पास सीयूईटी एंट्रेंस से आपको मेरिट के बेसिस पर। बीएससी ऑनर्स आप करना चाह रहे हैं तो दस हजार चार सौ पैंसठ सेम एक साल की फी है, और ट्वेल्थ पास होना चाहिए, सीयूईटी में अच्छा स्कोर होना चाहिए, और मेरिट के बेस पर आपको यहाँ पर ये कोर्स ऑफर हो जाएगा। बीकॉम कोर्सेज आप करना चाह रहे हैं, दस हजार चार सौ पैंसठ रुपए एक साल की फीस है, और बारहवीं पास होनी चाहिए, सीयूईटी के एग्जाम में आपकी अच्छे स्कोर हो ताकि मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ पाए। बीकॉम ऑनर्स अगर आप करना चाह रहे हैं तो दस हजार चार सौ पैंसठ एक साल की फीस है, और बारहवीं कक्षा में आपके अच्छे एग्रीगेशन मार्क्स हो, साथ ही सीयूईटी में आपका अच्छा स्कोर हो ताकि मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ पाए और आपको ये कोर्स ऑफर हो पाए। पीजी कोर्सेज में अगर बात करें तो एमए कोर्सेज जो है यहाँ पे कराए जाते हैं, जिसकी फी जो है ग्यारह हजार पाँच सौ एक रुपया एक साल की है, जो कि वेरी कर सकती है, एक बार प्लीज चेक कर लीजिएगा, क्रॉस चेक कर सकते हैं। ग्रेजुएशन में आपके कुछ मार्क्स अच्छे होने चाहिए 55%, साथ ही साथ सीयूईटी पीजी का एग्जाम आपने दिया हो उसके बेसिस पर मेरिट लिस्ट और उसके बाद आपको क्या है यहाँ पर एडमिशन मिल सकता है।
एडमिशन के लिए अगर हम बात करें तो भैया हमने बात करी है यूजी कोर्सेज जो है वो आर्ट्स में, कॉमर्स में, साइंस में सारे ऑफर करते हैं, जैसे BA, BA honours, BCom, BCom honours और बीएससी, ये सारे प्रोग्राम्स करते हैं। इसके लिए भैया क्या है कि 10वीं और 12वीं क्लास में रिकॉग्नाइज बोर्ड से अच्छे एग्जामिनेशन मार्क्स आपके रहे हों, साथ ही साथ यहाँ पर सीयूईटी का एग्जाम स्कोर कार्ड और उसके बाद मेरिट लिस्ट के बेसिस पर आपको क्या हो जाएगा, एडमिशन हो जाएगा। यहाँ बात करी जाए तो एमए हिंदी जो है पोस्ट ग्रेजुएशन में कराई जाती है महिलाओं के लिए। क्या भैया, एमए इन हिंदी ये पीजी कोर्स है जो कराया जाता है और 2 साल का ये कोर्स होता है जो आपको पता है। इसके लिए भैया एमए हिंदी में आप अगर एडमिशन चाहते हैं तो ग्रेजुएशन भी आपका बीए होना चाहिए और इसमें साथ ही साथ आपने एंट्रेंस एग्जाम जो सीयूईटी का है वो दिया हो पीजी वाला, तो आपको यहाँ पर क्या हो जाएगा, मिल जाएगा ये कॉलेज, अच्छे मेरिट हुआ तो ठीक है। तो मेरिट बेस्ड एडमिशन होते हैं यहाँ पे, है ना। स्पेशलाइजेशन हिंदी में रहे एमए में, है ना, एमए अगर आप कर रहे हैं तो एमए करना है तो बीए इन हिंदी, उसमें आपका ग्रेजुएशन हो, अच्छा मार्क्स रहे, ठीक है। और यहाँ पर मिनिमम 65% आपके एग्रीगेशन होने चाहिए ओपन कैटेगरी में, 58% ओबीसी कैटेगरी के लिए, और ये सारी की सारी बीए, सॉरी एमए के कोर्स के लिए, हिंदी के लिए ये कौन सा है, मेरिट बेस्ड। अगर आप एंट्रेंस बेस्ड एडमिशन दे रहे हैं, वैसे तो अब एंट्रेंस बेस्ड ही हो गया है सीयूईटी के बेसिस पर, यहाँ पे 40% मिनिमम मार्क्स होने चाहिए बीए हिंदी में, और बीए की डिग्री या फिर हो तो भी आप ये कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपका 40 और 50% जो है हिंदी पेपर में आपने एडमिशन उसमें मिला हो तब आप एडमिशन के लिए यहाँ पर क्या है, एलिजिबल हो पाता है। इसके अलावा डॉक्यूमेंट क्या क्या रिक्वायर्ड हैं वो सभी चीज़ें हमने हालांकि डिस्कस कर चुकी हैं, लेकिन फिर भी 10वीं क्लास की एग्जामिनेशन पास की उसकी मार्कशीट लगेगी आपकी, क्यों डेट ऑफ बर्थ के लिए लगती है, ठीक है। ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट आपकी लगती है ताकि आपने ट्वेल्थ पास की है, फिर आप क्या करेंगे, अगर एमए करना चाह रहे हैं तो ग्रेजुएशन की मार्कशीट लगेंगे, अगर केवल आप यूजी कोर्सेज कर रहे हैं तो ये लगेंगे। कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह लगेगा, एडमिट कार्ड, स्कोर कार्ड जो आपने एग्जाम दिया हुआ है, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स लगते हैं आपके। ये बेसिक बेसिक सी चीज़ें, ठीक है, जो ज़रूरी है। इसके अलावा ये सही चीज़ें हैं। देखो यार, अगर आप स्पोर्ट्स कोटे से हैं या फिर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं तो उसके सर्टिफिकेट लगते हैं, ये एक्स्ट्रा याद रखना है। कास्ट सर्टिफिकेट लगेंगे अगर आप पर्टिकुलर कोई रिजर्वेशन इत्यादि चाहते हैं तो। ये सारे बेसिक बेसिक यहाँ पे क्या है डॉक्यूमेंट लग जाते हैं। अब यहाँ पर क्राइटेरिया जो है सिलेक्शन का वो हमें पता है कि यार सीयूईटी के बेसिस पर ही जो है मेरिट लिस्ट बन रही है। ट्वेल्थ में आपके एग्जाम है, फिर उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम सीयूईटी का दिया है, उसके बाद जो मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें आपको अगर मिल पा रहा है तो उस मेरिट लिस्ट के आधार पर ही आपको एडमिशन यहाँ पे मिल पाएगा, याद रखिएगा। ठीक है भाई, कोई दिक्कत परेशानी? तो इसमें कैसे क्या करना था, तो भैया एक तो सेक्शन जो हमने सीयूईटी का एग्जाम दिया था, तीन सेक्शन थे अलग अलग। सेक्शन वन में लैंग्वेज था, ठीक है, सेक्शन टू डोमेन स्पेसिफिक था, सेक्शन थ्री जो था वो जनरल टेस्ट था। तो इन सब में आपका जो भी रिलेटिव जो ज़रूरी फील्ड है वो आपने भरी हो तो इन बेसिस पर आपको एडमिशन यहाँ अंडर ग्रेजुएशन में मिल सकता है। लास्ट ईयर के कट ऑफ्स की अगर हम बात करें भी तो बीए ऑनर्स जो इंग्लिश था उसमें फर्स्ट कट ऑफ 93 गया था। इसके बाद ये second third special cut off fourth cut off तक क्लोज्ड था, फिफ्थ कट ऑफ 92.5 आया था और फिर ये क्लोज्ड हो गया। इसके अलावा अगर बीए साइकोलॉजी की बात करें ऑनर्स में, ठीक है, तो 96 कट ऑफ गया था फर्स्ट। इसके बाद आप देखेंगे तो भैया भर गई थी सीट्स, तो जगह मिली नहीं थी, क्लोज हो गया था। बीकॉम के लिए 93 कट ऑफ गया था, इसके बाद सेकंड थर्ड कट ऑफ था नहीं, फिर स्पेशल कट ऑफ 93 गया था, फोर्थ कट ऑफ 92 गया था, फिफ्थ कट ऑफ 91.25। इसके बाद स्पेशल ड्राइव हुई थी 89 और सेकंड स्पेशल ड्राइव 88 तक कट ऑफ जा चुका था बीकॉम का। बीकॉम ऑनर्स कोर्सेज के लिए 95 कट ऑफ गया था और उसके बाद आप देखेंगे सेकंड थर्ड में क्लोज था। फिर भैया स्पेशल कट ऑफ 95 पे, फिर उसके बाद fourth cut off 94, fifth cut off 93, special drive 91 और सेकंड स्पेशल ड्राइव 89 ये कट ऑफ थे। बीएससी मैथमेटिक्स ऑनर्स आप करना चाह रहे थे तो 97 फर्स्ट कट ऑफ था, 93 सेकंड कट ऑफ था और उसके बाद आप देखेंगे तो ये क्लोज्ड था। स्पेशल ड्राइव में 85 आया था और सेकंड स्पेशल ड्राइव में भी 85 ही कट ऑफ रहा था। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। लास्ट ईयर के कट ऑफ्स अगर आपको पता है तो उसी के आसपास भी इसी साल कट ऑफ रहेंगे, कोई अलग से कट ऑफ नहीं होने वाले हैं। प्लेसमेंट जरूर इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि भाई अब वैसे तो एजुकेशन गर्ल्स के लिए वैसे ही बहुत दुविधा का विषय है, बहुत कम गर्ल्स ही बहुत हायर एजुकेशन कर पाती हैं। अब भाई एजुकेशन कर ली है तो भाई हमारा प्लेसमेंट भी तो है, जॉब भी तो हमें देखनी है। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ बात करी जाए तो टी एन पी सेल है Bharati College में जो ट्रेनिंग और प्लेसमेंट की सारी की सारी सुविधाएं मुहैया कराती हैं और टॉप रिक्रूटर्स को यहाँ पर लेके आती है। अच्छी अच्छी कंपनी आती है रिक्रूटमेंट की और इनका जो अगर बात करी जाए प्लेसमेंट का रेशियो तो 75% इनका ये स्कोर है। यहाँ पर 75% बच्चे जो है वो प्लेस्ड कर जाते हैं। लास्ट ईयर बीकॉम ऑनर्स के 75% बच्चे जो है वो यहाँ पर क्या हो गए थे, प्लेस्ड हो गए थे। और यहाँ हाईएस्ट सैलरी जो ऑफर करी गई थी वो पचास हज़ार रुपया महीना था, ये याद रखिएगा, यानी 6 लाख का पैकेज है। और यहाँ जो लोएस्ट पैकेज था वो पंद्रह हज़ार पर मंथ था, यानी कि 1.8 एल पी ए का जो है लोएस्ट पैकेज गया था। तो भाई हाईएस्ट लोएस्ट सारी चीज़ें हैं, देख सकते हैं, बहुत अच्छा है यहाँ पर, बहुत अच्छा इन द सेंस कि ठीक है, कहीं से खराब मुझे नहीं लगता कि है। टॉप रिक्रूटर्स कौन-कौन से रहे Bharati College में, तो हम बात करें अपग्रेड जो है ये टॉप रिक्रूटर है, विप्रो भी इसी में आते हैं, गेट बॉक्स ये एक अच्छा, जोटॉन हो गया, सनस्टोन हो गया, यूनिवर्सल डेटा सॉल्यूशन हो गया, माइंड फोर्स, हॉइक और आईबीएम तक ऐसी ऐसी ये कंपनी थी जो टॉप रिक्रूटर्स थी Bharati College में। तो भाई फैसिलिटीज़ और देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है ये। यहाँ पर बेसिक फैसिलिटीज़ जो किसी कॉलेज में होनी चाहिए वो सारी रहती हैं, जैसे लाइब्रेरी हो गया, कंप्यूटर लैब हो गया, सेमिनार रूम हो गए, यहाँ पर मेडिकल फैसिलिटीज़ भी है।
मेडिकल के अलावा यहाँ पर कैफेटेरिया भी है, है ना, हॉस्टल फैसिलिटी भी है। तो ये जो बेसिक बेसिक वाईफाई कैंपस हो गया, तो भाई आपके लिए जो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी है, ये सारी बेसिक फैसिलिटीज़ जो किसी भी एक कॉलेज में होना अनिवार्य है, वो सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पर मिल जाती हैं। तो भाई ये थी पूरी जानकारी किसकी, Bharati College की, जो गर्ल्स कॉलेज है भाई और दिल्ली से एफिलेटेड कॉलेज है और जिसके लिए बहुत सारी गर्ल्स का ये ड्रीम कॉलेज भी है। तो भाई ये पूरी जानकारी है दोस्तों, में शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी की हर जानकारी आपको सबसे पहले यही मिल पाए। तो अगली जानकारी के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.